10 to 11 moving students यानि कि वो सारे विद्यारती जो 10 वी से 11 वी के तरफ बढ़ रहे हैं और जो भविश्य में डॉक्टर बनने का सपना रखते हैं उस टालेंट को रिकगनाईज करने के लिए और उन्हें आर्थिक आधार प्रोवाइड करने के लिए IIB लेकर आ रहा है अ स्कॉलर्शिप एक्जाम कॉल्ड IIB FAST यानि कि Free Admission Selection Test IIB एक विश्वस्निय नाम है 21 वर्षों से मेडिकल पूर्व परिक्षा की तयारी के लिए 12 वी के बाद जो विद्यारती डॉक्टर बनना चाहते हैं उन्हें एक नाशनल लेबल एक्षाम देनी परती है जो की CBSE करिकुलम के उपर बेस्ट एक्जाम जैसे ही विद्यारती 10 वी से 11 वी में निट की तयारी का निड़ने लेता है पुरे महराष्टर वर्ष में एक में विश्वस्निया नाम उसके समख्षाता है लाटीज आयाईबी आयाईबी ने ये विश्वास 21 वर्षों से जीता है उसके निरंतर बढ़ते हुए रिजर्ट्स की वज़े से आज आयाईबी की उंचा ये है कि आज महराष्टर के टोटल मेडिकल कॉलेज की सीट्स गिनी जाए तो उसमें से मोर देन 30% सीट्स आर उक्यूपाइड बाई आयाईबी यानि कि आज किसी भी गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज के अदर देखा जाए तो हर पाच विद्यार्धी में से तीन विद्यार्धी आपको आयाईबी अन मिलेगा निट 2021 में पूरे नैशनल रिकॉर्ड को तोरते हुए आयाईबी ने एक लैंडमार्क रिज़र्ट दिया जिसे वर्ल्ड रिकॉर्ड ऑफ इंडिया ने रिकगनाईज किया और आयाईबी को सम्मानित किया आयाईबी पैटर्न यानि की डॉक्टर बनाने का एक में वो विश्वस्नी है पैटर्न ओडियो विश्यूल क्लास्रूम्स बेस्ट नाशनल फैकल्टी तो क्राक नाशनल लेवल एक्जामिनेशन्स बीएस्प यानि के डाउट सॉल्विंग बिरेट स्टूडन को मिलने वाला पर्सनलाईज कांसिलिंग पैरेंट्स को टाइम टो टाइम मिलने वाला गाइडन्स एन आयाईबी के पर्फेक्ट फ्रिजिक्स, केमिस्ट्री और बायलोचिके नोट्स ये सब मिलके एक्जूल एक आयाईबी पैटन बनाता है जिसे कोई एक सिंगल परसन नहीं बट की एक विशनरी टीम रन करती है और इस आयाईबी पैटन का अनुकरम पुरा महराष्ट करता है इस आयाईबी पैटन की कॉपी पुरा महराष्ट करता है लेकिन हमें अभिमान है इस आयाईबी पैटन का कारण बिसकली कॉपी उसी की होती है जो की एक पर्फेक्ट पैटन होता है IIB FAST यानि कि Free Admission Selection Test ये विद्यारतियों का पहला विश्वस्निय कदम है डॉक्टर बनने की तरफ तो इस विश्वास को और प्रोच साहिद करने के लिए IIB की तरफ से scholarship प्रतिवर्ष दी जाती है of amount 2.40.000.000 रुपिस तो इस scholarship जो परिक्षा है called IIB FAST ये दो फेजिस में कंड़क्ट होने वाली है फेज 1 परिक्षा 13 फरवरी 2022 को है यानि कि 13 फेबरी 2022 को फेज 1 एक्जाम है which is called screening exam इस screening exam से 1000 गुणवंत विद्यारति सिलेक किये जाएंगे और 9000 गुणवंत विद्यारतियों की offline exam IIB लातुर campus के तो 13 फरवरी को होने वाली पहली परिक्षा screening परिक्षा online mode में होने वाली है जिसमें से 1000 गुणवंत विद्यारति सिलेक किये जाएंगे और उन 1000 गुणवंत विद्यारतियों की second exam offline होगी वो भी IIB लातुर campus के अंदर है इस परिक्षा का जो syllabus है वो आपके 10 वी के अभ्यास साइन्स का सिलेबस रहेगा और वो विद्यारति जो 10th state board के अंदर है उनके लिए 10th state board के साइन्स का सिलेबस रहेगा IIB वाज की पहली परिक्षा 13 फरवरी को होने वाली है जो की total 180 questions की परिक्षा है जिसके अंदर 45 questions physics, 45 questions chemistry and 90 questions biology के रहेएं एक प्रश्न को सही उत्तर देने के लिए 4 marks मिलेंगे and there are no negative marks यानि कि कुल ये परिक्षा 180 प्रश्न की है यानि कि 720 marks की है जिसका duration of the exam रहेगा 3 hours तो पहली परिक्षा screening परिक्षा 13 फरवरी को है और 13 फरवरी को 180 प्रश्न की परिक्षा है 720 marks की परिक्षा है and there is no negative marking इस परिक्षा का registration 10 फरवरी 2022 से पहले विद्यार्तियों को करना है registration completely initial कहे यानि कि registration के लिए देराद no charges तो विद्यार्तियों 10 फरवरी से पहले अपनी पहली screening exam के लिए registration कीजिए and basically आप जैसे ही register करेंगे आपको registered mobile नंबर पे आपको IIB app दिया जाएगा उस IIB app के अंडर आपका 13 फरवरी का exam होने बना है तो तेरा फरवरी का परिक्षा online होगी जिसमें से 1000 गुणवंत विद्यार्तियों सिलेक किये जाएगे और उन्हें फेस टू एक्जाम के लिए बुलाए जाएगा जिसका declaration 14 फरवरी 2025 को होगा तो second phase of exam offline रहेगा IIB लातूर campus के अंदर first phase of exam online रहेगा for all students in IIB app तो विद्यार्तियों basically get registered for IIB pass, utilize this golden opportunity और यदी आपको कोई अधिक माहिती चाहिए तो basically visit our website www.IIbedu.com और contact our IIB office. Till then stay tuned with IIB, think need, think IAB.